छत्तीसगढ़ इकलौता राज्य है जहां पे विधानसभा चुनाव 2018 दो फेजेज में हुए, क्योंकि वहां पे नक्सली समस्या है। पहले फेज का चुनाव 12 नवंबर को हुआ था, जबकि दूसरे फेज का चुनाव 20 नवंबर को हुआ। और जो पोलिंग, जो वहाँ पे मतदान हुआ था उसका औसत लगभग छिहत्तर पॉइंट थ्री फाइव यानी कि seventy six point three five percent रहा। यदि पिछले चुनाव से इसकी तुलना की जाए तो लगभग एक परसेंट कम रहा है मतदान औसत। अब उसके बाद जैसे ही किसी राज्य में चुनाव मतदान हो जाता है उसके बाद एनालिसिस शुरू हो जाती है कि क्या होगा। सट्टेबाज सट्टा लगाने लगते हैं कि किसकी सरकार आएगी और किसकी सरकार जाएगी। तो वो छत्तीसगढ़ के बारे में क्या अंदाज़ा है इस पोलिंग टर्नआउट से, क्या मानते हैं विश्लेषक, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल विश्लेषण का जो तरीका होता है, यूँ तो एक्सेप्शन हर जगह मौजूद है, लेकिन विश्लेषण का जो तरीका आजमाया जाता है इस चुनाव में और मतदान को लेकर के, वो माना ये जाता है कि जहाँ पे हंड्रेड परसेंट कहीं पे भी मतदान नहीं होता है, तो पाँच से सात परसेंट लोगों के बारे में ऐसे माना जाता है, मतदाताओं के बारे में, कि वो क्षेत्र में नहीं रहते हैं, यानी कि 95 परसेंट पे आप निकालिए इसका औसत। तो जो उस हिसाब से छत्तीसगढ़ का हम औसत निकालते हैं तो छिहत्तर परसेंट अच्छी वोटिंग परसेंटेज है, बेशक वो पिछली बार यानी कि 2013 से एक परसेंट के आसपास कम है। तो पिछली बार क्या हुआ था, 2013 के चुनाव में क्या हुआ था कि रमन सरकार बड़ी मुश्किल से बन पाई थी, यानी कि जो उसकी 50 सीटें थी वो घट करके उनचास हो गई थी, और जो कांग्रेस की 38 सीट्स थी वो घट करके थर्टीन, वो बढ़ करके 39 हो गई थी। तो वहाँ पे जो सरकार बनी थी तब भी बड़ा असमंजस की स्थिति थी कि क्या Raman Singh जो है सरकार बना ले जाएंगे, नहीं बनाएंगे, क्या होगा। अंततः वो सरकार बनाने में कामयाब हो गए थे। इस बार क्या होगा, इस बार के बारे में माना जा रहा है कि एक परसेंट का अंतर कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। एक से लेकर के ढाई, ढाई परसेंट तक यदि मतदान कम या ज़्यादा होता है और किसी की सरकार है तो उसमें ये अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि कोई बहुत बड़ा उलटफेर होने वाला है। तो इस एनालिसिस के हिसाब से जो बेसिक पैटर्न है उस बेसिक पैटर्न के हिसाब से देखेंगे तो शायद रमन सरकार इस बार भी जाती हुई नहीं दिख रही है। ये बात अलग है कि उत्तर प्रदेश जैसे राज्य हैं वहाँ पे, या कर्नाटक जैसे राज्य हैं जो प्रयोग हुए हैं अलग अलग हुए, खासतौर से उत्तर प्रदेश में एक परसेंट से भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ गया था। तो एक्सेप्शंस भी मौजूद हैं कि एक परसेंट से भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ गया, लेकिन इसके फ़र्क पड़ने के चांसेज, गुंजाइश जो है कम हो जाती है। तो जो भी विश्लेषक है इसका आंकड़ों का जो विश्लेषण कर रहे हैं, मान रहे हैं, जान रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं, उनका मानना ये है कि बहुत उनके Raman Singh हो सकता है कि किसी तरह से रिटेन कर जाए और यदि अपवादिक परिस्थितियां पैदा होती है तब जा कर के उन्हें जाना पड़ सकता है। तो ये है छत्तीसगढ़ के बारे में अनुमान। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और इसे सब्सक्राइब कीजिए।